हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम लोग taxonomy के बारे में जानने के लिए ट्राई करेंगे कि taxonomy क्या कहता है, what is the meaning of this word taxonomy. इसके बारे में आज हम लोग थोड़ा डिटेल्स में जानने के लिए ट्राई करेंगे, आप लोगों के लिए अच्छा होगा, है ना। डेफिनेशन बोल रहा है कि based on characteristics all living organisms can be classified into different taxa, this process of classification is called as taxonomy. और ये डेफिनेशन मैंने आपका जो, जो, अ, एनसीईआरटी बुक है बायोलॉजी का, वहाँ से लिया हुआ है। तो हर एक वर्ड को हम लोग समझेंगे, ठीक है। तो क्या बोल रहा है, बेस्ड ऑन कैरेक्टरिस्टिक्स, कि कैरेक्टर के ऊपर डिपेंड करके ऑल लिविंग ऑर्गेनिजम्स, कि जितना सारा लिविंग ऑर्गेनिजम्स है, प्लांट्स या एनिमल, ठीक है, और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, जितना सारा लिविंग है, can be classified into different taxa. अगर हम लोग इन लिविंग बींग्स को अगर हम लोग अलग-अलग ग्रुप में बांटेंगे, टेक्सा का मीन्स कैटेगरी या ग्रुप ही बोल सकते हो, कि can be classified into different taxa, कि अलग-अलग ग्रुप में इन लिविंग ऑर्गेनिजम्स को अगर हम लोग बांटेंगे तो इसी प्रोसेस को हम लोग क्या बोलेंगे, इसी प्रोसेस ऑफ क्लासिफिकेशन को क्या बोलेंगे, taxonomy बोलेंगे। एक एग्जांपल लेते हैं, ठीक है। बेस्ड ऑन कैरेक्टरिस्टिक्स बोल रहा है कि कैरेक्टर के ऊपर डिपेंड करके ऑर्गेनिजम्स को, जितना सारा लिविंग ऑर्गेनिजम्स है इन लोगों को हम लोग क्या कर रहे हैं, अलग-अलग ग्रुप में बांट रहे हैं, ठीक है। इसी प्रोसेस को taxonomy बोल रहा है। अभी आप एग्जाम्पल लीजिए कि हमारा जो ह्यूमन बींग्स है, ह्यूमन बींग्स का जो कैरेक्टर है, ह्यूमन बींग्स या होमो सेपियंस का जो कैरेक्टर है, उसका कैरेक्टर अगर हम लोग लेते हैं कि बिल्ली का कैरेक्टर के साथ नहीं मिलता है, हमारा कैरेक्टर और बिल्ली का कैरेक्टर के बीच डिफरेंस रहता है। तो ये क्या हो गया कि हमारा भी एक ग्रुप है जो रहता है और बिल्ली का जो ग्रुप है, उस दोनों ग्रुप के अंदर आपका क्या है, कैरेक्टर के ऊपर डिपेंड करके बिल्ली का अलग ग्रुप बना दिया और ह्यूमन बींग्स का अलग ग्रुप बना दिया। फिर आप लोग लेते हो कि डॉग, डॉग का जो एक ग्रुप है, डॉग का कैरेक्टर हॉर्स के साथ नहीं मिलता, ठीक है, तो डॉग का भी ग्रुप अलग हो गया, हॉर्स का भी ग्रुप अलग हो गया। फिर आप लोग अगर सपोज लेते हैं कि, आ, क्रोकोडाइल, क्रोकोडाइल का कैरेक्टर बाकी ग्रुप के साथ नहीं मिलता है। क्रोकोडाइल क्या करता है, रेंगते हुए चलता है, पानी में रहता है या माटी में भी रह सकता है। और फिर आप लोग लेते हैं कि फिश का एक ग्रुप है, फिश जो क्या करता है, ये सिर्फ पानी में रहता है, ठीक है, पानी में इसका ऑक्सीजन मिलता है, पानी के बाद इन लोगों का ऑक्सीजन नहीं मिलता है। तो इन लोगों का कैरेक्टर, तो अभी हम लोग देख लिया कि हर एक ऑर्गेनिज्म का जो मैंने ग्रुप आप लोगों को बोला, हर एक ऑर्गेनिज्म का क्या हो रहा है, हर एक ग्रुप का कैरेक्टर और एक ग्रुप के साथ नहीं मिल रहा है।
तो ये अभी क्या हो रहा है कि इनके कैरेक्टर के ऊपर डिपेंड करके क्या हो रहा है, अलग-अलग ग्रुप बन रहा है। तो अभी हम लोग देखेंगे किसी एक ग्रुप से, ठीक है, किसी एक ग्रुप से, सपोज बिल्ली का एक ग्रुप से हम, हम लोग क्या कर रहे हैं, जो बिल्ली का ग्रुप से हम, हम लोग क्या कर रहे हैं, एक बिल्ली को हम लोग आइडेंटिफाई करेंगे कि इसका वॉइस कैसा है, ये कैसा चलता है, इसका लेग्स कितना है, ठीक है, इसका टेल रहता है कि नहीं, तो ये सब कुछ रहता है, ठीक है। तो इसका बॉडी कलर कैसा होता है, तो इसके ऊपर डिपेंड करके अगर उस बिल्ली के ग्रुप्स में से एक बिल्ली को अगर हम लोग आइडेंटिफाई करेंगे तो हम लोग को समझ में आ जाएगा कि ग्रुप में जितना सारा एनिमल्स रहता है उसी ग्रुप में हर एक का कैरेक्टर इसके जैसा ही सेम होगा, ठीक है। फिर हम लोग देखते हैं कि सपोज़ क्रोकोडाइल को देखते हैं, इसका कैरेक्टर क्या है, रेंगते हुए चलता है, पानी में भी रहता है, माटी में भी रहता है। ये आपका क्या करता है, अंडा देता है, ठीक है। और क्या होता है, इसका जो बॉडी स्ट्रक्चर है बिल्ली का स्ट्रक्चर के साथ नहीं मिलता है। इसका जो ये जो खाता है, ठीक है, वो भी हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो ऐसे हम लोग आइडेंटिफाई करते हैं कि कैरेक्टर क्या क्या है। तो अगर हम लोग क्रोकोडाइल के ग्रुप में से क्रोकोडाइल का कैरेक्टर देखते हैं तो इन ग्रुप के अंदर बाकी लोगों के बारे में हम लोग को समझ में आ जाएगा कि सपोज़ उसके जैसा सेम स्पीसीज क्या है, लिजर्ड है, उसका भी फोर लेग होता है, अंडा देता है, ठीक है। तो एक ग्रुप में हम और कैरेक्टर के ऊपर किसी फिक्स कैरेक्टर के ऊपर डिपेंड करके हम लोग क्या क्या कर दिया, ग्रुप वाइज हम लोग को समझ में आ गया। तो इसी को बोलते हैं taxonomy. कि taxonomy पहला आपका क्या करता है, taxonomy प्रोसेस के अंदर हम लोग क्या देखेंगे, अगर कोई भी आपका नया स्पीसीज मिल रहा है इस दुनिया के अंदर तो उसको हम लोग पहला क्या करेंगे, identify, we have to identify the new species. Then उसका कैरेक्टर देखेंगे कि किसी ग्रुप के स्पीसीज के साथ मिलता है कि नहीं, ठीक है। तो आइडेंटिफाई करेंगे, उसका कैरेक्टर देखने के बाद ही तो आइडेंटिफाई हो गया। उसके बाद हम लोग को क्या करना है, ये तो नया स्पीसीज हो गया, ठीक है। नया स्पीसीज होने के नाते इसको हम लोग क्या करना है, इसका नेमिंग करना है। तो नेमिंग का साइंटिफिक टर्म क्या है, नोमेनक्लेचर करना है by the help of binomial nomenclature. तो आइडेंटिफिकेशन हो गया, नोमेनक्लेचर भी हो गया। अभी हम लोग को क्या करना है, इसको क्लासीफाई करना है, किसी ग्रुप में डालना है। किसी ग्रुप में डालने के लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा, इसका कैरेक्टर जो है जिस ग्रुप के साथ मिलता है उसमें हम लोग डाल देंगे। तो क्या हो गया आपका, तो पहला तो आइडेंटिफाई कर लिया, फिर उसका नोमेनक्लेचर भी कर लिया, फिर बायोनोमियल नोमेनक्लेचर के हेल्प से उसका नेमिंग भी कर लिया, फिर उसके कैरेक्टर के ऊपर डिपेंड करके उसको एक ग्रुप में डाल दिया। ठीक है, तो taxonomy आपका क्या करता है कि आइडेंटिफाई करता है, उसके बाद नोमेनक्लेचर, बायोनोमियल नोमेनक्लेचर, ठीक है, आइडेंटिफाई, नेमिंग मीन्स नोमेनक्लेचर करते हैं, फिर उसको क्लासीफाई करते हैं, क्लासीफाई करके किसी एक ग्रुप में से ग्रुप में हम लोग डाल देते हैं। यही आपका क्या होता है, taxonomy, ठीक है।